आज खुश तो बहुत होगे तुम, क्योंकि आज बारी है शर्लक होम्स की कहानी की। तो आइए बिना देरी किए शुरू करते हैं शर्लक होम्स की कहानी the adventure of the missing three quarter. Baker Street के हमारे घर पर अजीबोगरीब टेलीग्राम आते रहते थे। हमें इसकी आदत पड़ गई थी, लेकिन उन सभी में मुझे एक खास टेलीग्राम आज भी याद है, जो करीब सात आठ साल पहले फरवरी की एक सुबह हमारे पास पहुंचा था और जिसे पढ़कर शर्लॉक होम्स करीब एक घंटे तक बुरी तरह से हैरान था। ये टेलीग्राम शर्लॉक के लिए ही था और उसमें लिखा था, प्लीज मेरा इंतजार कीजिए, भयानक दुर्घटना, राइट विंग थ्री क्वार्टर लापता, कल काम करना बेहद ज़रूरी है, ओवरटन। होम्स ने इसे बार बार पढ़ते हुए कहा, इस पर स्टैंडर्ड पोस्ट मार्क है वॉटसन, और दस बजकर छत्तीस मिनट पर यह भेजा गया है। ओवरटन ज़रूर इसे भेजने के दौरान काफ़ी एक्साइटेड था और इसीलिए साफ साफ अपनी बात कह नहीं पाया। लेकिन कोई बात नहीं, जब तक मैं अखबार पढ़ूंगा तब तक वो यहाँ पहुँच जाएगा और हम सारी बात जान ही जाएंगे। वैसे भी आजकल दिन जैसे ठहर से गए हैं, ऐसे में अगर कोई छोटा मोटा भी केस आ जाए तो अच्छा रहेगा। हमारे साथ चीज़ें वाकई में काफ़ी सुस्त हो गई थी और मुझे ऐसे वक्त से बहुत डर लगता था जब हमारे पास करने को कुछ ना हो, क्योंकि मेरा तजुर्बा कहता है कि मेरे दोस्त का दिमाग आम दिमागों से कुछ ज़्यादा ही एक्टिव है, जिसे अगर सोचने के लिए कुछ ना दिया जाए तो वो बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। सालों की कोशिश से धीरे धीरे मैंने उसे ड्रग्स की आदत से आज़ाद किया था, लेकिन मुझे मालूम था कि उसके अंदर की वो तलब अभी तक मरी नहीं है, वो बस सोई हुई है और इस तरह की तलब की नींद कच्ची होती है। अगर करने को ज़्यादा कुछ ना हो तो ये तलब फिर से जाग सकती है और इसीलिए मैं इस मिस्टर ओवरटन का शुक्रगुजार रहूंगा, चाहे वो जो भी हो, क्योंकि शर्लॉक की ज़िंदगी की इस खतरनाक चुप्पी को तोड़ने के लिए उसने अपना ये पेचीदा मैसेज भेजा था। जैसा कि हमने अंदाज़ा लगाया था, टेलीग्राम के पीछे पीछे ही टेलीग्राम भेजने वाला भी आ पहुंचा। उसके कार्ड पर लिखा था, mister Cyril Overton, Trinity College, Cambridge. ये एक लंबा चौड़ा जवान शख्स था, सौ किलो की मजबूत हड्डियों और मांसपेशियों वाला, जो अपने चौड़े कंधे फैलाए दरवाजे पर खड़ा हम दोनों को बारी बारी से देख रहा था। उसके शानदार चेहरे से उसकी परेशानी साफ झलक रही थी। क्या आप ही मिस्टर शर्लॉक होम्स हैं? उसने पूछा। मेरा दोस्त हामी भरते हुए झुका। हमारे मेहमान ने कहा, मैं स्कॉटलैंड यार्ड गया था मिस्टर होम्स। वहां मैंने इंस्पेक्टर स्टैनली हॉपकिंस से मुलाकात की। उन्होंने ही मुझे आपके पास आने की सलाह दी है। उनके हिसाब से ये मामला पुलिस से ज़्यादा आपके काम से जुड़ा है। देखिए मिस्टर ओवरटन, आप प्लीज़ बैठ जाइए और मुझे बताइए कि मामला क्या है, होम्स ने कहा। बहुत बुरा हुआ है मिस्टर होम्स, बहुत ही बुरा।
मुझे तो हैरानी है कि मेरे बाल सफ़ेद नहीं हो गए। गॉडफ्रे स्टॉन्टन, आपने ज़रूर उसके बारे में सुना होगा। वो ऐसा खिलाड़ी था जिसके ऊपर मेरी पूरी टीम टिकी हुई थी। मैं टीम में से दो लोगों को निकाल सकता हूँ, लेकिन थ्री क्वार्टर के लिए गॉडफ्रे को ही रखना चाहूँगा। चाहे वो पासिंग हो, टैकल हो या ड्रिबलिंग कर रहा हो, उसकी बराबरी का कोई है ही नहीं। और फिर उसके पास तेज दिमाग भी है जो टीम में हम सभी को एक साथ जोड़कर रख सकता है। अब ऐसे में मुझे क्या करना चाहिए, यही मैं आपसे पूछता हूं मिस्टर होम्स। वैसे तो एक खिलाड़ी मूरहाउस भी है, फर्स्ट रिजर्व, लेकिन उसकी ट्रेनिंग स्टॉन्टन के मुकाबले आधी ही है और वो हमेशा टच लाइन पर बाहर रखने की बजाय सीधे स्क्रम में खेलता है। उसका प्लेस किक अच्छा है, लेकिन वो जजमेंट नहीं कर सकता और बॉल के लिए भाग भी नहीं सकता। इसीलिए ऑक्सफोर्ड फ्लायर मॉर्टन या जॉनसन उसके सामने फुदकते हैं। स्टीवेंसन काफ़ी तेज है, लेकिन वो 25 लाइन से हट नहीं सकता। और एक थ्री क्वार्टर जो ना तो पंट कर सकता है और ना ही ड्रॉप, वो सिर्फ अपनी स्पीड की वजह से इसके लायक नहीं बन सकता। नहीं मिस्टर होम्स, अगर आप गॉडफ्रे स्टॉन्टन को खोजने में मेरी मदद नहीं कर सकते तो मेरा तो काम तमाम ही हो गया समझिए। होम्स ने इस लंबे चौड़े भाषण को बड़े ही मजे से और हैरान होकर सुना। भाषण में जोश और ईमानदारी थी और भाषण देने वाला अपनी हर बात पर जोर देने के लिए अपने घुटने पर बार बार हाथ मार रहा था। जब वो चुप हुआ तो होम्स ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और अपनी वही बुक निकाली जिसमें वो सब लोगों का ब्यौरा रखता था। उसमें उसने अक्षर एस को ढूंढा, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। गॉडफ्रे स्टॉन्टन का नाम उस किताब में था ही नहीं। अब हैरान होने की बारी हमारे मेहमान की थी। उसने कहा, मुझे तो लगा था कि आपको बहुत कुछ पता है मिस्टर होम्स, लेकिन मुझे लगता है अगर आपने गॉडफ्रे स्टॉन्टन के बारे में कभी नहीं सुना तब तो आप सिरिल ओवरटन को भी नहीं जानते होंगे। होम्स ने हंसकर नामे सिर हिला दिया। उस आदमी ने जोर से कहा, वाह, ये भी कोई बात हुई। मैं पहले वेल्स के खिलाफ इंग्लैंड के लिए रिजर्व प्लेयर था और मैंने इस साल यूनिवर्सिटी की तरफ से खेला है, लेकिन लगता है आपके लिए इन सब बातों का कोई मतलब ही नहीं है। मुझे तो ये लगता ही नहीं था कि इंग्लैंड में एक भी इंसान ऐसा हो सकता है जो इतने बढ़िया थ्री क्वार्टर player Godfrey Staunton को पहचानता ही नहीं होगा। हे भगवान मिस्टर होम्स, आप कौन सी दुनिया में रहते हैं? होम्स जोर से हंसा और बोला, आपकी दुनिया एक अच्छी और सेहतमंद दुनिया है, लेकिन वो मेरी दुनिया से काफी अलग है मिस्टर ओवरटन। मेरा काम सोसाइटी के कई हिस्सों में फैला है, लेकिन मुझे ये कहते हुए खुशी हो रही है कि वो अभी तक इंग्लैंड के इस जाने माने गेम तक नहीं पहुंचा है। लेकिन आज सुबह आपका यहाँ अचानक आना मुझे बता रहा है कि इस नए खेल की दुनिया में भी मेरे लिए कोई काम हो सकता है। तो अब मैं आपसे विनती करता हूँ सर कि आप बैठ जाएं और मुझे धीरे धीरे बताएं कि आखिर हुआ क्या है और मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूँ। हैरान परेशान ओवरटन ने अपनी कहानी सुनानी शुरू की। देखिए मिस्टर होम्स, जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की रगर टीम का कैप्टन हूँ और गॉडफ्रे स्टॉन्टन मेरा सबसे अच्छा प्लेयर है।
कल ऑक्सफोर्ड के साथ हमारा मैच है। कल हम सब यहाँ आए और बेंटले के प्राइवेट होटल में पहुँचे। दस बजे मैं चेक करने के लिए निकला कि क्या सारे प्लेयर्स आराम करने चले गए हैं, क्योंकि मैं टीम को फिट रखने के लिए अच्छी ट्रेनिंग और अच्छी नींद लेने में भरोसा करता हूँ। मैंने गॉडफ्रे से एक दो बातें भी की थीं। वो मुझे थोड़ा मुरझाया हुआ और परेशान लग रहा था। मैंने उससे पूछा कि क्या बात है। उसने कहा कि वो बिल्कुल ठीक है, बस थोड़ा सिर दर्द है। फिर मैंने उसे गुड नाइट कहा और चला आया। आधे घंटे बाद पोर्टर ने मुझे बताया कि एक खतरनाक से दिखने वाले दाढ़ी वाले आदमी ने गॉडफ्रे के लिए एक नोट दिया है। तब तक गॉडफ्रे सोने नहीं गया था और पोर्टर ने वो नोट उसके कमरे में ले जाकर उसे दे दिया था। गॉडफ्रे ने उसे पढ़ा और फिर कुर्सी पर ऐसे गिर गया जैसे किसी ने उसे मारा हो। पोर्टर इतना डर गया था कि वो मुझे बुलाने ही आ रहा था, लेकिन गॉडफ्रे ने उसे रोक दिया। उसने पानी पिया और खुद को संभाला। फिर वो नीचे गया और उस आदमी से मिला जो हॉल में उसका इंतजार कर रहा था। उसने उससे कुछ बातें की और फिर वो दोनों एक साथ बाहर निकल गए। पोर्टर ने स्टॉन्टन को आखिरी बार जब देखा था तो वो दोनों सड़क पार करके नदी के किनारे की तरफ भाग रहे थे। और आज सुबह मिस्टर होम्स, गॉडफ्रे का कमरा खाली था। उसके बेड से साफ दिख रहा था कि वो उस पर सोया ही नहीं था और उसकी चीज़ें बिल्कुल वैसे ही रखी थीं जैसी मैंने एक रात पहले देखी थी। वो उस अजनबी के साथ फौरन बिना किसी को बताए चला गया था और उसके बाद उसकी तरफ से कोई भी खबर नहीं आई है। मुझे नहीं लगता कि वो कभी वापस लौटेगा। वो एक बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी था और अपनी ट्रेनिंग को ऐसे बीच में कभी नहीं छोड़ता, अगर कोई बहुत ही बड़ी वजह ना हो गई होती। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि वो हमेशा के लिए चला गया है और हम उसे फिर कभी नहीं देख पाएंगे। होम्स ने इस सारी कहानी को बड़े ही गौर से सुना और फिर पूछा, फिर उसके बाद आपने क्या किया मिस्टर ओवरटन? जी, मैंने कैम्ब्रिज में ये जानने के लिए टेलीग्राम किया कि क्या वहाँ उसके बारे में किसी ने कुछ सुना है। मेरे पास एक ही जवाब आया कि उसे किसी ने नहीं देखा। क्या ऐसा हो सकता है कि वो कैम्ब्रिज वापस चला गया हो? जी हाँ, रात में एक ट्रेन जाती तो है सवा ग्यारह बजे की, लेकिन मैंने पता कर लिया है कि वो उस ट्रेन में नहीं देखा गया है। अच्छा, उसके बाद आपने क्या किया? मैंने लॉर्ड माउंट जेम्स को टेलीग्राम भेजा। गॉडफ्रे एक अनाथ लड़का है और लॉर्ड माउंट जेम्स उसका सबसे करीबी रिश्तेदार है। मेरे ख्याल से उसका अंकल है। क्या वाकई? ये बात इस मामले पर नई रोशनी डालती है, क्योंकि लॉर्ड माउंट जेम्स इंग्लैंड के सबसे दौलतमंद लोगों में से एक है, होम्स ने कहा। जी हाँ मिस्टर होम्स, मैंने गॉडफ्रे को भी यही बात कहते सुना है। क्या गॉडफ्रे उनके काफ़ी करीब था? जी हाँ मिस्टर होम्स, वो उनका वारिस था और उसके वो बूढ़े अंकल करीब अस्सी साल के हैं और उनको गाउट की बीमारी भी है। कहते हैं कि वो अपने बिलियर्ड क्यू को अपनी उंगलियों के जोड़ों से चौक लगा लेते थे। उन्होंने कभी भी गॉडफ्रे को एक पैसा भी नहीं दिया, क्योंकि वो बहुत ही बड़े कंजूस हैं। लेकिन उनके मरने के बाद तो ये सब उसे ही मिलने वाला है। अच्छा, ये बताइए मिस्टर ओवरटन, क्या लॉर्ड माउंट का कोई जवाब आया?
जी नहीं। आपके दोस्त का लॉर्ड माउंट जेम्स के पास जाने का क्या मकसद हो सकता है? जिस तरह वो पिछली रात को परेशान था, अगर वो परेशानी पैसे को लेकर थी तो इस बात की काफ़ी संभावना है कि वो लॉर्ड माउंट जेम्स के पास ही गया हो। लेकिन जहां तक मैं जानता हूं, उससे मैं ये अंदाज़ा तो लगा सकता हूं कि वहां से उसे कोई फ़ायदा नहीं हुआ होगा। असल में गॉडफ्रे अपने अंकल को पसंद नहीं करता था और अगर उसका बस चलता तो वो कभी उनके पास नहीं जाता। ठीक है मिस्टर ओवरटन, हम इस बात का पता लगा लेंगे। क्या आप उस खतरनाक से दिखने वाले आदमी के बारे में कुछ बता सकते हैं जो देर रात आया था? जी नहीं मिस्टर होम्स, मुझे उसके बारे में कुछ समझ में नहीं आ रहा है, होम्स ने एक मुस्कान के साथ कहा। ठीक है, आपके लिए इस केस को हैंडल करने में मुझे बहुत खुशी होगी और मेरा आपको सुझाव है कि आप इस खिलाड़ी के बिना ही अपने मैच की तैयारी करनी शुरू कर दें। जैसा कि आप कहते हैं कि ज़रूर कुछ बहुत ही ज़रूरी काम आ पड़ा होगा जिसकी वजह से वो यूं गायब हुआ है, और वही ज़रूरत उसके गायब होने की वजह भी है। तो चलिए हम आपके होटल में चलते हैं और देखते हैं कि क्या वो पोर्टर इस बारे में हमें कोई नई बात बता सकता है। थोड़ी ही देर में हम होटल में थे। शर्लॉक होम्स अपने गवाहों को बहलाने में बड़ा ही माहिर था और जल्दी ही उसने गॉडफ्रे स्टॉन्टन के कमरे में जाकर पोर्टर जो कुछ भी जानता था वो सब कुछ उससे उगलवा लिया। रात को आने वाला जो आदमी था वो कोई जेंटलमैन नहीं था और ना ही वो कोई कामकाजी आदमी था। पोर्टर के हिसाब से वो बस एक ठीक ठाक सा दिखने वाला आदमी था जिसकी उम्र करीब पचास साल थी, लंबी दाढ़ी थी, पीला चेहरा था और वो साधारण से कपड़े पहने हुए था। वो गुस्से में लग रहा था। पोर्टर ने ध्यान दिया था कि नोट देते हुए उसके हाथ कांप रहे थे। गॉडफ्रे स्टॉन्टन ने उस नोट को मोड़कर अपनी जेब में रख लिया था और स्टॉन्टन ने उस आदमी से हाथ भी नहीं मिलाया था। उन दोनों ने कुछ बातें की थी जिसमें पोर्टर ने एक ही शब्द का अंदाज़ा लगाया था और वो शब्द था टाइम। उसके बाद वो दोनों जल्दबाजी में वहां से निकल गए थे। उस वक्त हॉल की घड़ी में वक्त था साढ़े दस। होम्स ने पोर्टर से पूछा, तुम तो दिन में पोर्टर का काम देखते हो ना? क्या रात वाले पोर्टर ने कुछ नहीं देखा? जी नहीं सर, मैं रात के ग्यारह बजे तक ड्यूटी पर रहता हूँ और उसके बाद जो पोर्टर आया उसने मुझे बताया था कि बस रात को एक थिएटर पार्टी देर से आई थी, उसके अलावा और कोई नहीं। क्या तुम कल पूरा दिन ड्यूटी पर थे? जी हाँ सर। क्या उस दौरान मिस्टर स्टॉन्टन के लिए तुम कोई मैसेज लेकर गए थे? जी हाँ सर, एक टेलीग्राम आया था। हाँ हाँ, ये तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। कितने बजे की बात है ये? जी करीब छः बजे। और मिस्टर स्टॉन्टन उस वक्त कहाँ थे जब उनको ये टेलीग्राम मिला? जी यहीं उनके कमरे में। जब उन्होंने उस टेलीग्राम को खोला था, क्या तुम उस वक्त यहाँ मौजूद थे? जी हाँ सर, मैं उनके जवाब का इंतज़ार कर रहा था। वेरी गुड, तो क्या तुम्हें जवाब मिला? जी हाँ सर, उन्होंने एक जवाब लिखा था, लेकिन वो उसे खुद लेकर गए थे। लेकिन वो जवाब उन्होंने तुम्हारे सामने ही लिखा था ना? जी हाँ सर, मैं दरवाजे के पास खड़ा था और उन्होंने अपनी पीठ उस टेबल की तरफ मोड़ ली और जब उन्होंने वो जवाब लिख लिया तो मुझसे कहा, ठीक है पोर्टर, तुम रहने दो, मैं इसे खुद ले जाऊंगा। उन्होंने वो जवाब किस चीज़ से लिखा था? एक पेन से सर। क्या टेलीग्राफ का फॉर्म इसी टेबल पर रखा था? जी हाँ सर, वो सबसे ऊपर वाला फॉर्म था। होम्स उठ खड़ा हुआ और फॉर्म को लेकर खिड़की के पास गया और उसने ध्यान से देखने की कोशिश की कि सबसे ऊपर क्या था। बड़े अफसोस की बात है कि उन्होंने जवाब पेंसिल से नहीं लिखा था, शर्लक ने कहा और फिर मायूस होकर फॉर्म को झटका कर रख दिया। जैसा कि अक्सर देखा गया है वॉटसन, कि आमतौर पर कागज़ पर जो भी लिखा गया होता है, पेन या पेंसिल के दबाव के कारण नीचे वाले कागज़ पर उसकी हल्की सी छाप आ जाती है, लेकिन यहाँ पेंसिल का कोई निशान मुझे नहीं मिला है। हालांकि मुझे ये ज़रूर पता चला है कि उसने एक चौड़ी निब वाले पेन से अपना जवाब लिखा था और इस बात में कोई शक नहीं है कि यहाँ इस ब्लॉटिंग पेपर पर हमें उन अक्षरों की कोई ना कोई छाप ज़रूर मिलेगी। आहा, ये रही ये। शर्लॉक ने ब्लॉटिंग पेपर का एक टुकड़ा फाड़ा और हमारी तरफ बढ़ा दिया। ये वही ब्लॉटिंग पेपर था जिसका इस्तेमाल गॉडफ्रे ने अपने लिखे संदेश की स्याही को सोखने के लिए किया होगा। सिरिल ओवरटन उसे देखते ही जोश में आकर चिल्लाया, अरे इसे शीशे में देखो जल्दी से। उसकी कोई ज़रूरत नहीं है मिस्टर ओवरटन, होम्स ने कहा। ये कागज़ काफ़ी पतला है और इसको उल्टा करके भी हम इस मैसेज को साफ साफ पढ़ पाएंगे। ये देखिए। उसने ब्लॉटिंग पेपर को दूसरी साइड पलट दिया और हम सब ध्यान से उन अक्षरों को समझने की कोशिश करने लगे जो हमें नज़र आ रहे थे। होम्स ने उसे ध्यान से देखते हुए कहा, तो ये टेलीग्राम का आखिरी हिस्सा है जिसे गॉडफ्रे ने अपने लापता होने के कुछ घंटों पहले भेजा था। इस मैसेज के कम से कम छह ऐसे शब्द हैं जो पता नहीं चल पा रहे हैं, लेकिन जो समझ में आ रहा है वो है, भगवान के लिए हमारे साथ खड़े रहो। ये साबित करता है कि इस आदमी ने अपने सामने किसी भयानक खतरे को देखा था और कोई ऐसा आदमी है जो उसे इससे बचा सकता था। हमारे शब्द पर ध्यान दीजिए। इसका मतलब है कि एक कोई और शख्स भी इस सब में शामिल है। मेरे ख्याल से ये वो दाढ़ी वाला आदमी ही होना चाहिए। तो फिर गॉडफ्रे स्टॉन्टन और उस दाढ़ी वाले आदमी के बीच आखिर क्या कनेक्शन है, ये हमें पता चलाना है। और ये तीसरा शख्स कौन है जिससे वो मदद मांग रहे थे? मैंने कुछ सोचते हुए कहा, ओह, तब तो हमें बस ये पता लगाना होगा कि ये टेलीग्राम किसे भेजा गया है और हमें सारी बातें पता चल जाएंगी। बिल्कुल माय डियर वॉटसन, तुम जो सोच रहे हो वो पहले ही मेरे दिमाग में आ चुका है। लेकिन समस्या ये है कि तुमने तो देखा ही होगा कि अगर तुम किसी पोस्ट ऑफिस में जाते हो और किसी दूसरे शख्स के लिए आया हुआ टेलीग्राम का रिसीट देखने के लिए मांगते हो तो वो तुम्हें दिखाने से साफ मना कर देते हैं।
इन सारे मामलों में काफ़ी रेड टेप शामिल होता है। हालांकि मामले को थोड़ी मिठास और थोड़ी समझदारी से संभाला जाए तो हम वो सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। फिलहाल मुझे आपकी मौजूदगी में इस टेबल पर रखे कागजातों को देखना होगा मिस्टर ओवरटन। वहाँ कई सारे खत, बिल और नोटबुक्स थे जिनको होम्स ने उलट पलट कर देखा और अपनी तेज कांपती उंगलियों और पैनी नज़रों से उनकी छानबीन की। आखिर में उसने कहा, यहाँ कुछ भी नहीं है। वैसे मुझे लगता है कि आपके दोस्त एक सेहतमंद इंसान नहीं थे। क्या उनको कोई बीमारी थी? जी नहीं, बिल्कुल नहीं मिस्टर होम्स। बस एक बार वो गेम में हैकिंग की वजह से घायल हो गया था और एक बार उसके घुटने की कैप खिसक गई थी। इसके अलावा और कुछ भी नहीं। शायद वो उतने हेल्दी नहीं थे मिस्टर ओवरटन जितना आपको लगता है। मेरे ख्याल से उन्हें कोई ना कोई परेशानी ज़रूर थी। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं इनमें से एक या दो कागज़ों को अपने पास रखना चाहूँगा, क्योंकि आगे इंक्वायरी में हमें इनकी ज़रूरत पड़ सकती है। तभी एक भारी भरकम सी आवाज़ आई और हमने सामने एक अजीब से बूढ़े आदमी को दरवाजे पर हिलते डुलते देखा। उसके कपड़े काले थे और उसने एक मोटी किनारे वाली हैट पहन रखी थी, साथ ही एक ढीली सफ़ेद नेकटाई भी। देखने से वो काफ़ी लचर पचर सा दिखाई दे रहा था, लेकिन उसकी आवाज़ काफ़ी बुलंद थी। उसने कहा, एक मिनट रुक जाइए। आप हैं कौन मिस्टर, और इस जेंटलमैन के कागज़ों को किस हैसियत से छू रहे हैं? मैं एक पर्सनल डिटेक्टिव हूँ। मेरा नाम शर्लॉक होम्स है और मैं गॉडफ्रे स्टॉन्टन के लापता होने की वजह का पता लगाने की कोशिश कर रहा हूँ। ओह, तो तुम डिटेक्टिव हो क्या वाकई? और तुम किसके कहने पर ऐसा कर रहे हो? ये जो सज्जन आपके सामने खड़े हैं, मिस्टर सिरिल ओवरटन, ये मिस्टर स्टॉन्टन के दोस्त हैं और स्कॉटलैंड यार्ड ने इन्हें मेरे पास भेजा है। अब वो बूढ़ा आदमी सिरिल ओवरटन की तरफ मुड़कर उससे बोला, ओह, तो वो तुम ही हो जिसने मुझे टेलीग्राम भेजा था। मेरा नाम लॉर्ड माउंट जेम्स है। तुम्हारा तार मिलने के बाद जितनी जल्दी हो सकता था मैं यहाँ आ गया हूँ। तो इस काम के लिए तुमने एक जासूस को रखा है? जी हाँ सर, सिरिल ओवरटन ने कहा। और क्या तुम इस खर्चे को उठाने के लिए तैयार हो? मेरे ख्याल से सर, जब हम गॉडफ्रे को ढूंढ लेंगे तो वो इसका खर्च उठा लेगा, ओवरटन ने कहा। लेकिन अगर वो कभी नहीं मिला तो तो क्या होगा? उस हालात में उसकी फैमिली वो खर्च उठाएगी सर। ऐसा कभी नहीं होगा। इस बात को अच्छी तरह से समझ लो तुम दोनों। मुझसे एक पैसा भी मत मांगना, जरा भी उम्मीद मत रखना मुझसे। समझ रहे हो ना मिस्टर डिटेक्टिव? मैं ही उसकी इकलौती फैमिली हूं और मैं तुम दोनों को बता देता हूं कि मैं इस सब के लिए जिम्मेदार नहीं हूं। अगर उसने मुझसे कोई भी उम्मीद बांधी है तो ये सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि मैं कभी पैसा बर्बाद नहीं करता और मैं अब भी पैसे खर्चने के बारे में नहीं सोच रहा हूं। और जहां तक उन कागजों का सवाल है, मैं तुमको बता दूं कि अगर उनमें से कोई भी आपके काम के हैं तो आप उनके साथ जो भी करते हैं उसके लिए आपको जिम्मेदार ठहराया जाएगा।
Sherlock Holmes ने उससे पूछा, अच्छा ठीक है सर, फिलहाल क्या मैं ये पूछ सकता हूँ कि मिस्टर स्टॉन्टन के लापता होने की वजह के बारे में आपका क्या ख्याल है? मुझे कुछ नहीं पता। वो इतना बड़ा है कि खुद की देखभाल अपने आप कर सकता है, और अगर वो इतना बेवकूफ़ और गधा है कि वो गुम हो सकता है तो उसको ढूंढने की जिम्मेदारी को निभाने से मैं तो पूरी तरह से इनकार करता हूँ। होम्स ने शरारत भरी मुस्कान के साथ उसे देखा और फिर बोला, मैं आपकी बात को अच्छी तरह से समझता हूँ लॉर्ड जेम्स, लेकिन शायद आप मेरी बात को ठीक से नहीं समझे। गॉडफ्रे स्टॉन्टन एक ऐसा आदमी है जिसके पास पैसे नहीं हैं। अगर उसका अपहरण हुआ है तो उसकी वजह उसके पास जो कुछ भी है वो नहीं हो सकता। ऐसा लगता है आपकी संपत्ति की शोहरत लोगों में काफ़ी फैल चुकी है और ये हो सकता है कि चोरों के किसी गैंग ने आपके भतीजे को सिर्फ इसलिए अगवा किया हो ताकि वो उससे आपके घर, आपकी आदतों और आपके खजाने के बारे में जानकारी हासिल कर सकें। ये बात सुनते ही लॉर्ड जेम्स का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। ओह, मैंने तो ऐसा कभी सोचा ही नहीं था। दुनिया में कैसे कैसे बदमाश भरे हुए हैं, लेकिन गॉडफ्रे एक बहुत ही अच्छा और भला लड़का है। चाहे जो भी हो जाए, वो अपने बेचारे बूढ़े अंकल को इस तरह से नहीं फंसाएगा। तुम उसे ढूंढने में कोई भी कसर मत छोड़ना मिस्टर डिटेक्टिव। मैं तुमसे विनती करता हूँ कि उसे सही सलामत वापस लाने में कोई कमी मत रखना, और जहां तक पैसे का सवाल है उसकी भी चिंता मत करना। जो भी खर्चा होगा मैं सब दे दूंगा। होम्स की एक छोटी सी बात से उस आदमी का सुर पूरी तरह से बदल गया था, लेकिन उसके बाद भी उस कंजूस ने हमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी जिससे हमें कोई मदद मिलती, क्योंकि वो अपने भतीजे की पर्सनल लाइफ के बारे में बहुत ही कम जानता था। हमारे पास सिर्फ एक सुराग था और वो था वो आधा अधूरा टेलीग्राम जिसे हाथ में लेकर होम्स उस अधूरी कड़ी को जोड़ने निकल पड़ा। हमने लॉर्ड माउंट जेम्स से पीछा छुड़ाया और ओवरटन अपनी टीम के दूसरे मेंबर्स के साथ इस घटना के बारे में बात करने को चला गया। होटल से कुछ ही दूर पर टेलीग्राफ ऑफिस था। हम उसके बाहर रुक गए। हमें एक चांस तो लेकर देखना ही चाहिए वॉटसन। बेशक एक वारंट लाकर हम काउंटर फॉइल देख सकते हैं, लेकिन अभी तक हम उस स्टेज तक नहीं पहुंचे हैं। मुझे नहीं लगता कि इतनी भीड़ में वो चेहरों को ठीक से याद रख पाते होंगे। आओ अंदर चलते हैं। फिर खिड़की के उस पार बैठी औरत के पास जाकर शर्लॉक ने बड़े ही कोमल अंदाज में कहा, I am sorry ma'am कि मैं आपको परेशान कर रहा हूँ। असल में कल मैंने जो टेलीग्राम भेजा था उसमें थोड़ी सी गलती हो गई है। मेरे पास उस टेलीग्राम का जवाब अभी तक नहीं आया है और मुझे डर है कि कहीं मैं आखिर में अपना नाम लिखना भूल तो नहीं गया। क्या आप प्लीज़ चेक करके मुझे बता सकती हैं कि क्या वाकई ऐसा हुआ है? उस औरत ने काउंटर फॉइल्स का एक बंडल पलटा। फिर उसने पूछा, कितने बजे टेलीग्राम किया था आपने? छः बजे के थोड़ी देर बाद।
और किसको भेजा था टेलीग्राम? होम्स ने अपने होठों पर उंगली रखी और मेरी तरफ देखा, फिर धीमे स्वर में कहा, उस टेलीग्राम के आखिरी शब्द थे भगवान के लिए। ये थोड़ा कॉन्फिडेंशियल टाइप का टेलीग्राम था और मुझे अभी तक कोई जवाब नहीं मिला है, इसीलिए मैं बहुत परेशान हूँ। औरत ने छांट कर एक फॉर्म को अलग किया, फिर बोली, ये रहा वो, इसमें कोई नाम नहीं है। उसने फॉर्म को काउंटर पर फैलाते हुए कहा, ओहो, तभी तो मुझे कोई जवाब नहीं मिला है। मैं भी ना कितना बेवकूफ़ हूँ, इतनी छोटी सी बात में मैं गलती कर बैठा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिस, मेरी परेशानी को दूर करने के लिए। फिर हम लोग बाहर गली में निकल आए। होम्स जोर से हंसा और अपने हाथों को रगड़ते हुए बोला, हम आगे बढ़ रहे हैं माय डियर वॉटसन, हम आगे बढ़ रहे हैं। उस टेलीग्राम को देखने के लिए मेरे पास सात अलग अलग तरह के प्लान्स थे, लेकिन मैं पहली बार में ही कामयाब हो जाऊंगा ऐसी उम्मीद मैंने नहीं की थी। हमारी तहकीकात के लिए हमें एक शुरुआती पॉइंट मिल गया है। फिर उसने एक कैब को इशारा करके रोका और उसे किंग्स क्रॉस स्टेशन चलने के लिए कहा। हम ग्रेस इन तक पहुंचे ही थे कि मैंने शर्लॉक से पूछा, क्या तुम्हें किसी के ऊपर कोई शक है शर्लॉक? मेरे ख्याल से हमारे पास आए सारे केसों में से ये पहला ऐसा केस है जिसमें अभी तक हमें क्राइम के मकसद का बिल्कुल भी पता नहीं चला है। क्या तुम्हें वाकई में ऐसा लग रहा है कि मिस्टर गॉडफ्रे को उसके अमीर चाचा के खिलाफ जानकारी पाने के लिए उठाया गया है? नहीं वॉटसन, ये वजह मुझे काफ़ी नहीं लगती है। तो फिर तुम्हारे पास और क्या ऑप्शन है? मैंने पूछा। ऑप्शन तो बहुत सारे हैं वॉटसन। तुम्हें ये तो मानना ही पड़ेगा कि ये सोचने वाली बात है कि ये घटना इस ज़रूरी मैच से पहले की शाम को हुई है और इसमें सिर्फ वही शख्स इन्वॉल्व्ड है जिसका टीम में होना टीम की जीत के लिए बहुत ही ज़रूरी है। बेशक ये एक इत्तेफाक हो सकता है, लेकिन है बड़ा ही दिलचस्प। इस खेल में ऑफिशियल सट्टेबाजी नहीं होती है, लेकिन बाहर पब्लिक के बीच अच्छी खासी सट्टेबाजी चलती है और हो सकता है कि किसी खिलाड़ी को इस तरह से हटा देना इन्हीं में से किसी का काम रहा हो। ये एक वजह हो सकती है। दूसरी वजह ये हो सकती है कि ये शख्स वाकई में एक बड़ी संपत्ति का वारिस है और ऐसा मुमकिन है कि उसे फिरौती के लिए पकड़ा गया हो। लेकिन इन सारे अंदाज़ों का इस टेलीग्राम से कोई कनेक्शन नज़र नहीं आ रहा है। मैंने कहा, बिल्कुल सही कहा तुमने वॉटसन। हमारे पास सिर्फ एक ये टेलीग्राम ही वो सॉलिड चीज़ है जिस पर हमें ध्यान देना है और हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमारा ध्यान भटक कर किसी दूसरी चीज़ पर ना चला जाए। हमारा कैम्ब्रिज जाने का मकसद इसी टेलीग्राम के बारे में जानना है और हमारी इन्वेस्टिगेशन का रास्ता फ़िलहाल ज़्यादा साफ नहीं है, लेकिन फिर भी हमें इसी के सहारे आगे तो बढ़ना ही होगा। जब हम ओल्ड यूनिवर्सिटी शहर में पहुंचे तो पहले से ही अंधेरा हो चुका था।
होम्स ने स्टेशन पर एक कैब ली और उस ड्राइवर को डॉक्टर लेस्ली आर्मस्ट्रॉन्ग के घर तक जाने को कहा। कुछ ही पलों में एक हम बड़े बिजी रास्ते में एक बड़ी सी हवेली के आगे रुक गए। हमें अंदर का रास्ता दिखाया गया और एक लंबे इंतज़ार के बाद आखिरकार हमें कंसल्टिंग रूम में ले जाया गया, जहां हमने पाया कि डॉक्टर टेबल के पीछे बैठे हुए थे। ये बात सच है कि जिस हद तक मैंने अपने प्रोफेशन से अपने कॉन्टैक्ट खो दिए थे, उस वजह से मैं डॉक्टर लेस्ली आर्मस्ट्रॉन्ग के नाम से अपरिचित था। यहाँ आकर मुझे पता चला कि वो ना सिर्फ यूनिवर्सिटी के मेडिकल स्कूल के हेड में से एक हैं, बल्कि यूरोप में साइंस की एक से ज़्यादा ब्रांचेस के जाने माने नाम हैं। उनका चौकोर सा बड़ा चेहरा, मोटी भवों के नीचे खिंची हुई सी आंखें और मजबूत जबड़े की एक झलक देखते ही मैं उनसे इम्प्रेस हुए बिना नहीं रह सका। उन्होंने मेरे दोस्त का कार्ड अपने हाथ में लिया और अपने रूखे से अंदाज में ऊपर देखते हुए कहा, मैंने आपका नाम सुना है मिस्टर शर्लॉक होम्स, और मुझे आपके प्रोफेशन के बारे में मालूम है, लेकिन मैं इसको सही नहीं मानता। होम्स ने धीरे से कहा, ओह, फिर तो इसका मतलब है कि आप देश के हर अपराधी के साथ हैं। जहां तक क्राइम को रोकने की बात है मिस्टर होम्स, समाज के हर मेंबर को उसे रोकना चाहिए। हालांकि मुझे कोई शक नहीं है कि इसके लिए सरकारी सिस्टम काफ़ी है। आपका काम लाल घेरे में तब आ जाता है जब आप लोगों की प्राइवेट जिंदगियों के राज को खोलते हैं, जब आप फैमिली के ऐसे मामलों को उठाते हैं जो अगर छिपे रहें तभी बेहतर होते हैं, और जब आप उन लोगों के वक्त को बर्बाद करते हैं जो आपसे ज़्यादा बिजी हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए मुझे इस वक्त आपसे बातचीत करने के बजाय अपना आर्टिकल लिखते हुए होना चाहिए था। आपने सही कहा डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग, लेकिन हो सकता है कि हमारी ये बातचीत आपके आर्टिकल से ज़्यादा ज़रूरी साबित हो। मैं आपको बता दूं कि जैसा आप दोष लगा रहे हैं, इत्तफाक से हम इसका ठीक उल्टा करते हैं। हम पर्सनल मामलों को एक्सपोज होने से बचाने की कोशिश करते हैं, जो मामले के पुलिस के हाथों में जाने के बाद कभी नहीं हो सकता। वैसे बाय द वे, मैं आपसे मिस्टर गॉडफ्रे स्टॉन्टन के बारे में पूछने आया हूँ। आप उन्हें जानते हैं ना? जी हाँ, वो मेरा एक करीबी दोस्त है। क्या आप ये भी जानते हैं डॉक्टर कि वो गायब हो गया है? हाँ, जानता हूँ। वो कल रात अपने होटल से निकला था, उसके बाद उसके बारे में कोई अता पता नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है मिस्टर होम्स कि वो लौट आएगा, लेकिन कल फुटबॉल का मैच है उसका, होम्स ने कहा। देखिए मिस्टर होम्स, मुझे इन बचकाने खेलों से कोई मतलब नहीं है। मुझे इस केस में दिलचस्पी है सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं उसे जानता हूं और उसे पसंद करता हूं। फुटबॉल मैच मेरे दायरे में नहीं आता है। देखिए डॉक्टर, मैं मिस्टर स्टॉन्टन की इन्वेस्टिगेशन में आपके साथ की उम्मीद रखकर यहाँ आया हूँ। प्लीज़ मुझे बताइए कि क्या आप जानते हैं वो कहाँ है? नहीं जानता। आपने उसे कल से नहीं देखा है?
बिल्कुल नहीं। क्या मिस्टर स्टॉन्टन एक हेल्दी इंसान थे? जी हाँ, पूरी तरह से। क्या आपने कभी उन्हें बीमार देखा है? कभी नहीं। होम्स ने अपनी जेब से एक कागज़ निकालकर डॉक्टर की आंखों के आगे लहराते हुए कहा, तो फिर शायद आप तेरह गिनी की इस रसीद की कोई सफाई दे पाएंगे जो पिछले महीने मिस्टर गॉडफ्रे ने डॉक्टर लेस्ली आर्मस्ट्रॉन्ग को भेजे थे। ये रसीद मैंने उनकी टेबल पर रखे कागजों में से ली है। डॉक्टर गुस्से से तमतमा उठे। मुझे नहीं लगता मिस्टर होम्स कि ऐसी कोई भी वजह है जिसके कारण मुझे आपको सफाई देने की ज़रूरत है। होम्स ने बिल को अपनी नोटबुक में वापस रख लिया और बोला, अगर आप पब्लिक के सामने कोई सफाई नहीं देना चाहते हैं तो ये काम मैं बड़ी आसानी से कर सकता हूँ। जैसा कि मैंने पहले भी कहा, मैं इस सारी बात को छिपा सकता हूँ, लेकिन अगर मेरी जगह कोई और होगा तो वो इस मामले को सबके सामने लेकर आएगा ही। अगर आप मेरे ऊपर भरोसा करते हैं तो एक समझदारी का काम करेंगे। आपको एक बार कही हुई बात समझ में नहीं आती है मिस्टर होम्स। मैंने कह दिया ना कि मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता। होम्स ने एक आह भरी और बोला, गॉडफ्रे स्टॉन्टन ने आपको कल शाम को छह बजकर पंद्रह मिनट पर लंदन से एक ज़रूरी टेलीग्राम भेजा था। इसमें कोई शक नहीं कि वो टेलीग्राम उसके लापता होने से जुड़ा हुआ है, और फिर भी आप कहते हैं कि आप उसके बारे में कुछ नहीं जानते। तो ऐसे में मुझे लगता है कि मुझे आपके खिलाफ कोई सख्त कदम उठाना ही होगा डॉक्टर। ये सुनते ही डॉक्टर लेस्ली आर्मस्ट्रॉन्ग अपनी टेबल के पीछे से उछल पड़े। गुस्से से लाल चेहरा लिए वो चिल्लाए, आप इसी वक्त मेरे घर से बाहर निकल जाइए और जाकर अपने एम्प्लॉयर उस लॉर्ड माउंट जेम्स को बता दीजिए कि मेरा उसके साथ या उसके एजेंटों के साथ कुछ भी लेना देना नहीं है। जॉन, इन दोनों सज्जनों को बाहर का रास्ता दिखाओ, डॉक्टर ने जोर से घंटी बजाते हुए कहा। एक घमंडी सा दिखने वाला बटलर हमें करीब करीब खदेड़ते हुए दरवाजे तक ले गया और अगले ही पल हमने खुद को गली में पाया। होम्स जोर से ठहाका मारकर हंस पड़ा। ये डॉक्टर लेस्ली आर्मस्ट्रॉन्ग वाकई में बड़ी ही एनर्जी और कैरेक्टर वाला है। मैंने ऐसा आदमी नहीं देखा जो अगर अपने टैलेंट को इस तरह से बदल दे तो वो उस महान मोरियार्टी की जगह लेने के लायक बन सकता है। और अब my dear Watson, जब हम दोनों बेचारे इस अनजान और बेगाने शहर में आ फंसे हैं जहां हमारा कोई जानने वाला नहीं है और जहां से हम इस केस को बीच में छोड़कर वापस नहीं जा सकते, तो मेरे ख्याल से हमें रात गुजारने के लिए किसी होटल में चले जाना चाहिए। आर्मस्ट्रॉन्ग के घर के ठीक सामने की ये छोटी सी सराय मेरे ख्याल से हमारी ज़रूरतों के लिए बिल्कुल ठीक होगी। अगर तुम सामने वाला रूम किराए पर ले लो और रात के लिए कुछ ज़रूरी सामान खरीद कर ले आओ तो मुझे पूछताछ करने के लिए थोड़ा टाइम मिल जाएगा। होम्स की ये पूछताछ काफ़ी लंबी साबित हुई क्योंकि वो नौ बजे तक सराय में वापस नहीं लौटा।
जब आया तो उसका चेहरा पीला पड़ा हुआ था और धूल से सना हुआ। टेबल पर खाना रखा था जो ठंडा हो चुका था। जल्दी जल्दी उसमें से कुछ खाने के बाद वो अपना पाइप जलाकर एक कुर्सी पर बैठ गया। थोड़ी देर बाद बाहर गाड़ी के पहियों की आवाज़ आई और वो उठकर खिड़की से बाहर देखने लगा। एक घोड़ा गाड़ी डॉक्टर के दरवाजे के बाहर लैंप के नीचे खड़ी दिखाई दी, जिसमें ग्रे कलर के घोड़े जुते हुए थे। होम्स ने कहा, ये गाड़ी तीन घंटे पहले यहाँ से गई थी, साढ़े छः बजे, और अब ये वापस आई है। इसका मतलब है इसका मतलब है करीब दस बारह मील के दायरे से होकर आई है ये। और ये डॉक्टर ऐसे दिन में एक बार या कभी कभी दो बार हर रोज़ निकलता है। अरे तो एक डॉक्टर की प्रैक्टिस में ये कोई नई बात थोड़े ही है होम्स। लेकिन वॉटसन, आर्मस्ट्रॉन्ग प्रैक्टिस वाला डॉक्टर नहीं है। वो एक लेक्चरर और कंसल्टेंट है। वो प्रैक्टिस नहीं करता क्योंकि प्रैक्टिस करना उसके लिखने के काम के आड़े आता है। तो अब सोचने वाली बात यह है कि वो हर रोज़ किससे मिलने जाता है। और यही पता करने के लिए मैंने उसके कोचवान को आजमाने की कोशिश की। अब मुझे नहीं पता कि ये उसकी अपनी खुद की आदत है या फिर अपने मालिक के कहने से उसने ऐसा किया, लेकिन वो कमबख्त इतना बदमाश निकला कि उसने मेरे पीछे एक कुत्ता छोड़ दिया। वैसे ये अलग बात है कि ना तो कुत्ते को और ना ही उस आदमी को मेरी छड़ी पसंद आई और वो सारा मामला वहीं खत्म हो गया। लेकिन इसके बाद मामला थोड़ा बिगड़ गया, इसलिए आगे की पूछताछ करने का सवाल ही नहीं उठता था। मुझे जो कुछ भी पता चला है वो हमारी अपनी सराय के सामने के एक आदमी ने बताया है। उसने ही मुझे डॉक्टर की आदतों और रोज़ उसके बाहर जाने के बारे में बताया है। और जब वो मुझे बता रहा था, ठीक उसी वक्त वो गाड़ी दरवाजे के पास आ गई थी। अब तुमने तो देखा ही होगा वॉटसन, हमारी सराय के बगल में एक साइकिल की दुकान है। मैं जल्दी से वहां भागा और मैंने एक साइकिल तैयार की और गाड़ी के आंखों से ओझल होने से पहले ही मैंने साइकिल को स्टार्ट कर दिया। फिर मैंने तेज़ी से गाड़ी का पीछा किया, करीब सौ गज या उससे ज़्यादा दूर रहते हुए। पीछा करते करते हम लोग शहर से आगे निकल गए और जैसे ही हम शहर से बाहर निकले, एक ऐसी घटना घटी जो बहुत ही शर्म की बात थी। गाड़ी रुकी, डॉक्टर उसमें से नीचे उतरे और तेज़ी से चलकर वहां तक आए जहां मैं खड़ा हुआ था। फिर उन्होंने बहुत ही शानदार तरीके से ताना मारते हुए मुझसे कहा कि उन्हें लग रहा था कि ये सड़क ज़्यादा चौड़ी नहीं है और शायद इसीलिए उनकी गाड़ी मेरी साइकिल का रास्ता रोक रही है। अपनी बात को इस तरह से रखना बहुत ही लाजवाब था वॉटसन। मैं फ़ौरन उनकी गाड़ी से आगे निकल गया और मेन रोड से आगे निकलकर मैंने छुप कर ये देखा कि उनकी गाड़ी वहां से आगे गुजरती है या नहीं, लेकिन मुझे ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया जिससे लगे कि वो आगे चले गए हों।
और इसीलिए ये बात साफ हो गई कि वो वहीं किसी साइड रोड से निकल गए होंगे। फिर मैं वहाँ से वापस गया, लेकिन गाड़ी मुझे दिखाई नहीं दी। और अब जैसा कि तुम देख सकते हो, ये गाड़ी अब वापस लौट आई है। वैसे तो ये बात ज़रूरी नहीं है कि गॉडफ्रे स्टॉन्टन के लापता होने और डॉक्टर के ऐसे गाड़ी में बाहर जाने में कोई संबंध हो ही, लेकिन फिर भी डॉक्टर की जांच पड़ताल करने के पीछे मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग का इस केस में जो भी कनेक्शन है उसे जानना हमारे लिए ज़रूर फ़ायदेमंद होगा। और अब ये बात भी मेरे सामने साफ हो चुकी है कि डॉक्टर किसी भी उस आदमी पर गहरी नज़र रखते हैं जो उनका पीछा करता हो सकता है, और इसीलिए मुझे अब ये बात और ज़्यादा ज़रूरी लग रही है कि डॉक्टर पर नज़र रखी जाए। जब तक मैं इस मामले को पूरी तरह से साफ नहीं कर देता वॉटसन, तब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगा। तो ठीक है होम्स, हम कल फिर से उनका पीछा कर सकते हैं, मैंने कहा। क्या वाकई वॉटसन? ये इतना आसान नहीं है जितना तुम्हें लग रहा है। तुम्हें कैम्ब्रिजशर की सड़कों के बारे में पता नहीं है। ये सड़कें आपको छुपने का मौका नहीं देती। मैं आज रात जहां से भी गुजरा, हर सड़क हमारे हाथ की हथेली की तरह एकदम साफ है। वहां दूर दूर तक, मीलों तक कहीं कोई छुपने की जगह नहीं है। और जिस आदमी का हम लोग पीछा कर रहे हैं वो कतई बेवकूफ़ नहीं है, ये उन्होंने आज रात को साफ साफ दिखाई ही दिया है। मैंने ओवरटन को टेलीग्राम कर दिया है ताकि अगर लंदन में कोई नई हलचल हुई हो तो वो हमें बता दे। फिलहाल हम सिर्फ डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग पर ही अपना फोकस रखेंगे, क्योंकि उनका नाम हमने स्टॉन्टन के टेलीग्राम में देखा था। जहां तक मुझे लगता है डॉक्टर पक्की तरह से जानते हैं कि स्टॉन्टन कहाँ पर है, और अगर उसके बाद भी हम गॉडफ्रे का पता नहीं लगा पाते हैं तो लानत होगी हमारे ऊपर। चलो अभी तो फिलहाल सो जाते हैं, कल फिर से कोशिश करेंगे। लेकिन अगले दिन भी हमें इस राज से पर्दा उठाने में कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। नाश्ते के बाद हमें एक नोट मिला, जिसे पढ़ने के बाद होम्स ने मुस्कुराते हुए वो मुझे थमा दिया। उस नोट में लिखा था, सर, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आप मेरा पीछा करने में सिर्फ अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं, और पिछली रात को आपने देखा ही था कि मेरी गाड़ी के पीछे एक खिड़की है और उसमें से मैं आपको बहुत दूर तक, मीलों दूर तक भी साफ साफ देख सकता हूँ। तो अगर आप अपना टाइम बर्बाद करना चाहते हैं तो शौक से कीजिए, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मेरे ऊपर जासूसी करने से मिस्टर गॉडफ्रे स्टॉन्टन को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप उस इंसान के काम तभी आ सकते हैं जब आप लंदन वापस लौट जाएं और अपने उस बाप से कहें कि आप उसे ढूंढ नहीं पा रहे हैं। यहाँ कैम्ब्रिज में आपका वक्त सिर्फ बर्बाद ही होगा। आपका लेस्ली आर्मस्ट्रॉन्ग। होम्स ने मुस्कुराते हुए कहा, ये डॉक्टर एकदम साफ साफ बात करते हैं।
अब तो मुझे उनके बारे में और भी जानने की इच्छा हो रही है। अब मैं उनको यूं ही नहीं छोड़ने वाला हूं। तभी मैंने खिड़की में से देखते हुए कहा, अरे वो रही उनकी गाड़ी, वो एकदम दरवाजे पर खड़ी है और ये लो, वो उसमें चढ़ गए। और मैंने उनको हमारी खिड़की की तरफ देखते हुए भी देखा है होम्स। क्या मैं साइकिल पर उनके पीछे जाऊं? नहीं my dear Watson, मुझे तुम्हारी काबिलियत पर पूरा भरोसा है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम डॉक्टर की बराबरी कर पाओगे। मेरे ख्याल से शायद मुझे ही कुछ ना कुछ करके इसके अंत तक पहुंचना होगा। इस शहर में काफ़ी कुछ देखने के लायक चीज़ें हैं। तुम आराम से घूमने जाओ और मुझे पूरा यकीन है कि शाम होने से पहले ही मुझे कोई ना कोई पॉजिटिव नतीजा ज़रूर मिल जाएगा। लेकिन एक बार फिर से मेरे दोस्त को निराशा हाथ लगी। रात को वो पूरी तरह से थका हुआ और नाकाम लौटा। उसने बताया, आज का पूरा दिन बेकार गया वॉटसन। डॉक्टर के बारे में जानने के बाद मैंने कैम्ब्रिज के उस तरफ के सारे गांवों का दौरा किया और लोकल अखबारों के साथ नोट चेक करने में भी काफ़ी वक्त लगाया। मैंने कई गांवों को कवर कर लिया है, लेकिन सब जगह मुझे नाकामी ही मिली। ऐसी जगहों में एक घोड़ा गाड़ी का गुजरना कोई भी अनदेखा नहीं कर सकता। एक बार फिर से डॉक्टर ने बाजी मार ली है। अच्छा ये बताओ, क्या मेरे लिए कोई टेलीग्राम आया? हाँ आया था होम्स, मैंने इसे खोल लिया है। ये रहा। इसमें लिखा है, जेरेमी डिक्सन से पॉम्पी के बारे में पूछना, ट्रिनिटी कॉलेज। ये मुझे कुछ समझ में नहीं आया शर्लॉक, इसका क्या मतलब है? ओह वॉटसन, ये तो बहुत ही साफ है। ये टेलीग्राम हमारे दोस्त ओवरटन की तरफ से आया है और मेरे एक सवाल के जवाब में है। मैं अभी मिस्टर जेरेमी डिक्सन को एक नोट भेजूंगा और फिर मुझे यकीन है कि उसके बाद हमारी किस्मत बदल जाएगी। वैसे बाय द वे, क्या मैच की कोई खबर आई है? हाँ, शाम के लोकल पेपर के एडिशन में एक बढ़िया आर्टिकल लिखा हुआ है। ऑक्सफर्ड एक गोल से जीत गया है। ओह, तब तो हमारे दोस्त ओवरटन का डर सही निकला। खैर जो भी हो, आज रात हमें जल्दी सोना चाहिए वॉटसन, क्योंकि मुझे लगता है कल का हमारा दिन काफ़ी बिजी जाने वाला है। अगली सुबह होम्स को देखकर मैं थोड़ा घबरा गया, क्योंकि वो आग के सामने बैठा हुआ अपनी छोटी हाइपोडर्मिक सिरिंज को हाथ में पकड़े था। उस सुई को उसके हाथ में देखते ही मुझे थोड़ी बेचैनी सी हो गई। मुझे परेशान देखकर वो हंसा और उसने सिरिंज को टेबल पर वापस रख दिया। अरे नहीं नहीं मेरे दोस्त, घबराने की कोई बात नहीं है। ये समय ऐसी गलती करने का नहीं है, बल्कि ये तो वो चाबी है जो हमारे लिए राज पर से पर्दा उठाएगी। अब मैंने अपनी सारी उम्मीद इस सिरिंज पर लगा दी है। मैं अभी अभी बाहर से लौटा हूं और सब कुछ वैसे ही हो रहा है जैसा हम चाहते हैं। तुम फटाफट नाश्ता कर लो वॉटसन, क्योंकि आज मैं डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग का पीछा करूंगा और तब तक आराम नहीं करूंगा या खाने के लिए भी नहीं रुकूंगा जब तक मैं उसके बिल तक नहीं पहुंच जाता। मैंने एक ठंडी सांस लेते हुए कहा, ओह, तब तो हमें अपना नाश्ता अपने साथ ले जाना ही बेहतर होगा, क्योंकि वो सामने डॉक्टर मुझे निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनकी गाड़ी ठीक दरवाजे पर है। अरे कोई बात नहीं वॉटसन, उनको जाने दो। तुम आराम से जब ब्रेकफास्ट कर लोगे तब मेरे साथ नीचे चलना। तब मैं तुम्हें एक ऐसे डिटेक्टिव से मिलवाऊंगा जो एक एक्सपर्ट है और हमारे आज के काम में हमारी मदद करेगा। थोड़ी देर बाद जब हम दोनों नीचे उतरे तो मैं होम्स के पीछे अहाते में पहुंचा। वहां उसने एक ढीले से डिब्बे का दरवाज़ा खोला और अंदर से एक छोटा लंबे कानों वाला सफ़ेद और टैन रंग का कुत्ता निकला, जो एक बीगल और फॉक्स हाउंड के बीच का दिखाई दे रहा था। शर्लॉक ने मुस्कुराते हुए कहा, आओ वॉटसन, मैं तुम्हें पॉम्पी से मिलवाता हूँ। तुम्हें पता है, पॉम्पी यहाँ के लोकल ड्रैग हाउंड की शान है। ये ज़्यादा उछल तो नहीं सकता, लेकिन सूंघने में ये एक शिकारी कुत्ते जैसा है। तो चलो पॉम्पी, मैं जानता हूँ तुम ज़्यादा तेज़ तो नहीं हो, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि तुम लंदन के कुछ लोगों के लिए तो बहुत तेज़ साबित होंगे, और इसीलिए मैं चमड़े के इस पट्टे को तुम्हारे कॉलर पर बांध रहा हूँ। अब यहाँ आओ और मुझे दिखाओ कि तुम क्या-क्या कर सकते हो। फिर शर्लॉक पॉम्पी को डॉक्टर के दरवाजे तक ले गया। कुत्ते ने एक पल के लिए चारों तरफ सूंघा और फिर फौरन जोश में आकर गुर्राते हुए सड़क की तरफ चलना शुरू कर दिया। फिर उसने भागना शुरू कर दिया। आधे घंटे में ही हम शहर से बाहर निकल गए थे और दूर दराज इलाके की एक सड़क पर भाग रहे थे। मैंने सवाल किया, तुमने आखिर किया क्या है होम्स? होम्स मुस्कुराया और बोला, एक पुरानी लेकिन असरदार तरकीब। मैं आज सुबह सुबह डॉक्टर के अहाते में गया और उनकी गाड़ी के पिछले पहिए पर सिरिंज में भरकर सौंफ गिरा आया। अब यहां से वो जहां भी जाएंगे, ये कुत्ता उस सौंफ की स्मेल का पीछा करेगा। अब देखता हूं कि वो डॉक्टर कैसे मुझसे बचकर निकलता है। तभी अचानक कुत्ता मेन रोड से हटकर घास वाली गली में मुड़ गया। आधी मील दूर आगे जाकर एक और चौड़ी सड़क थी और ये रास्ता दाईं तरफ मुड़ता था, जिसे हमने अभी पीछे छोड़ा था। ये सड़क शहर की साउथ दिशा में मुड़कर ठीक जहां से हमने शुरू किया था उसके उल्टी तरफ आगे बढ़ गई थी। ये सफ़र तो पूरी तरह से हमारे लिए फ़ायदे का निकला, मैंने उत्साह के साथ कहा। हाँ, इसमें हैरानी की कोई बात नहीं है वॉटसन कि उन गांव वालों से मेरा पूछना बेकार था। डॉक्टर ने बड़ा ही गहरा खेल खेला है और ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर वो ऐसा कर क्यों रहा है। ये हमारे दाईं तरफ ज़रूर ट्रम्पिंगटन गांव होना चाहिए। अरे, वो उस कोने से गाड़ी आ रही है, जल्दी करो वॉटसन, जल्दी, नहीं तो हमारा काम बीच में ही रह जाएगा। वो एक गेट के अंदर से भागकर एक मैदान में दौड़ा। अपने पीछे उसने पॉम्पी को भी खींच लिया। हम मुश्किल से घास के नीचे छिपे ही थे कि गाड़ी आगे निकल गई। मैंने उसके अंदर बैठे डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग को देखा। उनके कंधे झुके हुए थे और उन्होंने अपना सिर अपने हाथों से पकड़ा हुआ था, जैसे किसी बड़ी भारी मुसीबत में हो। मैं अपने दोस्त के गंभीर चेहरे को देखकर समझ गया कि उसने भी यही अंदाज़ा लगाया था। उसने धीमे स्वर में कहा, मुझे डर है कि हमारी तलाश का अंत कुछ बुरा होने वाला है वॉटसन।
अब इसे जानने में हमें ज़्यादा देर नहीं लगेगी। आओ पॉम्पी। अरे ये देखो, यहाँ खेतों के बीच एक झोंपड़ी है। अब इस बात में कोई शक नहीं था कि हमारे सफ़र का आखिरी पड़ाव आ चुका था। पॉम्पी इधर उधर भागते हुए झट से गेट के बाहर निकलकर वहां भौंकने लगा, जहां घोड़ा गाड़ी के पहियों के निशान अभी भी देखे जा सकते थे। उस झोंपड़ी के सामने से एक छोटी सी पगडंडी गुजरती थी। होम्स ने कुत्ते को बांध दिया और हम आगे की तरफ भागे। होम्स ने झोंपड़ी के छोटे से दरवाजे पर दस्तक दी, लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आया। उसने फिर से दस्तक दी। झोंपड़ी सुनसान नहीं थी, क्योंकि हमारे कानों में हल्की सी आवाज़ आ रही थी, जैसे कोई परेशान और दुखी हो, कोई बहुत ही उदास हो। होम्स एकदम रुक गया और फिर उसने पीछे मुड़कर उस सड़क को देखा जिसे हमने अभी अभी पार किया था। वहां से एक घोड़ा गाड़ी चली आ रही थी और उन ग्रे रंग के घोड़ों को पहचानने में मैं कोई गलती नहीं कर सकता था। होम्स चिल्लाया, ओह शिट, डॉक्टर वापस आ रहा है। इससे पहले कि वो यहाँ पहुंच जाए, हमें देखना ही होगा कि अंदर क्या है। उसने एक जोर का धक्का मारकर दरवाज़ा खोला और हम हॉल के अंदर चले गए। वो परेशानी से भरी हुई आवाज़ अब और भी ज़्यादा तेज़ हो गई थी। ये आवाज़ ऊपर के कमरे से आ रही थी। हम आवाज़ की दिशा में बढ़ते गए और आखिरकार उस कमरे के आगे पहुंच गए जहां से ये आवाज़ आ रही थी। कमरे का दरवाज़ा आधा खुला हुआ था। उसे पूरा खोलकर हम अंदर घुसे और हमारे सामने हमने जो भी देखा उसे देखकर हमारा सिर चकरा गया। वहां एक जवान और खूबसूरत औरत बिस्तर पर मरी पड़ी थी। उसका चेहरा पीला और शांत था। नीली आंखें आधी खुली हुई थीं, जो सुनहरे बालों के बीच से ऊपर की तरफ देख रही थीं। पलंग के नीचे एक जवान आदमी अपने घुटने मोड़कर बैठा हुआ था। उसका चेहरा कपड़ों में दबा हुआ था और वो सिसकियां ले लेकर रो रहा था। वो अपने दुख में इतना गुम था कि उसने तब तक ऊपर हमारी तरफ नहीं देखा जब तक होम्स ने उसके कंधे पर अपना हाथ नहीं रख दिया। क्या आप ही मिस्टर गॉडफ्रे स्टॉन्टन हैं? होम्स ने पूछा। जी हाँ, मैं ही गॉडफ्रे हूँ, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है, वो मर चुकी है। गॉडफ्रे को इतना सदमा पहुंचा था कि वो ये समझ ही नहीं पा रहा था कि हम उसकी हेल्प करने पहुंचे डॉक्टर नहीं थे। होम्स उसका हौसला बढ़ाने के लिए कुछ कहने की कोशिश में लगा था कि तभी सीढ़ियों पर कदमों की आहट सुनाई दी और अगले ही पल दरवाजे पर डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग खड़े दिखाई दिए। उनके चेहरे पर सवाल और हैरानी थे। ओह, तो आखिर आप दोनों यहाँ तक पहुंच ही गए जेंटलमैन, और वाकई इस तरह से धावा बोलने के लिए आपने बड़े ही नाजुक पल को चुना है। मैं किसी की मौत के सामने कोई बखेड़ा नहीं खड़ा करना चाहता, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर मैं जवान होता तो आपको इस जुर्रत की सज़ा दिए बिना नहीं रहता। मेरे दोस्त ने बड़े ही इज्जत भरे स्वर में कहा, I am sorry doctor Armstrong, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ गलतफहमी हुई है।
अगर आप हमारे साथ नीचे चलें तो हम दोनों इस बारे में एक दूसरे को अपनी अपनी बात बता सकते हैं। एक मिनट बाद डॉक्टर नीचे कमरे में हमारे साथ बैठे हुए थे। उन्होंने गंभीरता से कहा, हाँ तो कहिए सर, आपको क्या कहना है? होम्स ने कहा, सबसे पहले तो मैं यही चाहता हूँ डॉक्टर कि आप ये बात जान लें कि मुझे लॉर्ड माउंट जेम्स ने नहीं भेजा है और मेरी सहानुभूति बिल्कुल भी उनके साथ नहीं है। अगर कोई आदमी लापता हो जाता है तो उसका पता लगाना मेरा काम है, लेकिन उसके बाद मेरा काम खत्म हो जाता है और जब तक कोई जुर्म नहीं किया गया होता, मैं प्राइवेट मामलों को पब्लिक करने के बजाय उनको छिपाने में ज़्यादा यकीन रखता हूँ। अगर यहाँ इस मामले में कानून तोड़ा नहीं गया है तो आप पूरी तरह से इस बात की उम्मीद कर सकते हैं कि मैं इस बात को अखबारों में छपने नहीं दूंगा। डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग अपनी जगह से उठे और उन्होंने आगे बढ़कर होम्स का हाथ पकड़ लिया। आप एक अच्छे इंसान हैं मिस्टर होम्स। अफसोस कि मैंने आपको गलत समझा। ये तो भगवान का शुक्र है कि बेचारे स्टॉन्टन को ऐसी हालत में अकेला छोड़ने पर मुझे पछतावा हुआ और जिसकी वजह से मैं वापस लौट आया। और मैं आपको बता दूं कि इस सिचुएशन को मैं आसानी से समझा सकता हूं। एक साल पहले गॉडफ्रे स्टॉन्टन कुछ टाइम के लिए लंदन में रहा था। वहां उसे अपनी मकान मालकिन की बेटी से प्यार हो गया और दोनों ने शादी कर ली। लड़की देखने में जितनी खूबसूरत थी, स्वभाव में भी उतनी ही अच्छी और समझदार थी। ऐसी पत्नी को पाकर कोई भी शख्स उसे छुपाकर नहीं रखना चाहता। लेकिन परेशानी ये थी कि गॉडफ्रे अपने उस रईस रिश्तेदार का वारिस था और ये बात पक्की थी कि उसकी शादी की खबर उसकी वसीयत को खत्म कर देती। मैं इस लड़के को अच्छी तरह से जानता था और उसकी कई अच्छी बातों के लिए उसे बहुत पसंद भी करता था। मैंने चीज़ों को सिंपल रखने की कोशिश में उसकी काफ़ी मदद की, लेकिन ऐसी बातें छुपती नहीं हैं, क्योंकि एक बार जब ऐसी बात किसी के कान तक पहुंच जाती है तो उसे फैलने से रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। इस बात की खबर किसी को भी नहीं थी सिवाय मेरे और एक नौकर के, जो फिलहाल ट्रम्पिंगटन गया हुआ है। लेकिन अंत में गॉडफ्रे की पत्नी को एक गंभीर बीमारी ने घेर लिया। ये एक बहुत ही खतरनाक बीमारी थी और बेचारा स्टॉन्टन पागल सा हो गया था। फिर भी मजबूरन उसे मैच खेलने के लिए लंदन जाना पड़ा। अब वहां पर परेशानी ये थी कि बिना सच्चाई बताए वो मैच को छोड़कर वापस नहीं जा सकता था। मैंने एक टेलीग्राम भेजकर उसका मूड थोड़ा ठीक करने की कोशिश की और जवाब में उसने मुझसे प्रार्थना की कि मैं उसकी मदद करने के लिए अपनी पूरी कोशिश लगा दूं। ये वही टेलीग्राम था जिसे आपने किसी और ही तरीके से समझा था। मैंने उसे ये नहीं बताया कि हालात कितने बिगड़ चुके थे, क्योंकि मैं जानता था कि वो वहां से कुछ भी नहीं कर सकता था। लेकिन मैंने लड़की के पिता को सब कुछ बता दिया था। अब उन्होंने गलती ये की कि गॉडफ्रे को भी सच्चाई बता दी। नतीजा ये हुआ कि वो एकदम पागलपन की हद तक पहुंच गया और सीधे यहाँ आ गया। तब से वो बिस्तर के किनारे घुटने टेक कर इसी हालत में बैठा रहा है।
जब तक कि आज सुबह मौत ने उसकी पत्नी के दर्द को खत्म नहीं कर दिया। बस मुझे इतना ही कहना है मिस्टर होम्स, और मुझे यकीन है कि मैं आपकी और आपके दोस्त की समझदारी पर भरोसा कर सकता हूँ। जी हाँ, आप हम दोनों पर पूरी तरह से भरोसा कर सकते हैं, होम्स ने डॉक्टर का हाथ पकड़ते हुए कहा। और फिर हम उस दुख से भरे घर से निकलकर सर्दियों के दिनों की हल्की धूप में बाहर आ गए। दोस्तों, ये कहानी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।